Hello and welcome to Chanakya IAS Academy Jaipur YouTube platform. आज हम आपके लिए लेके आए हैं पिछले एक हफ्ते के editorials का एनालिसिस। हम समझेंगे ये editorial हमारे यूपीएससी के आंसर लिखने में किस प्रकार से महत्वपूर्ण हो सकते हैं, कैसे इनसे फैक्ट निकाल के हम एक बेहतर आंसर बना सकते हैं, और साथ ही हम समझेंगे एक editorial को किस प्रकार से विभिन्न हिस्सों में तोड़ के पढ़ना चाहिए। तो हम देखते हैं हमारे टॉपिक। आज जो पहला टॉपिक है वो एम्प्लॉयमेंट चैलेंज के बारे में है। इसमें हम लोग बात करेंगे जो हम नारायण मूर्ति ने अभी एक स्टेटमेंट दिया था कि लॉन्गर वर्किंग आवर्स होने चाहिए, उसके ऊपर ये आर्टिकल फोकस करता है। उसके कुछ पॉइंट, उसके कुछ पॉइंट्स पे ये क्वेश्चन करता है, ये पूछता है क्या ये एक्चुअली पॉसिबल है और क्या ये बड़ा चेंज लाने में सक्षम हो पाएगा। फिर हम समझेंगे बांग्लादेश में एक स्ट्राइक चल रही है उसके बारे में। जो गारमेंट सेक्टर है, जो रेडीमेड गारमेंट्स का सेक्टर होता है बांग्लादेश में, उस सेक्टर के वर्कर्स स्ट्राइक कर रहे हैं, उनकी चीज़ों को समझेंगे और समझेंगे ओवरऑल जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो किस प्रकार से क्लाइमेट पे, किस प्रकार से विभिन्न क्षेत्रों पे अफेक्ट करता है। फिर हम समझेंगे गवर्नर और स्टेट गवर्नमेंट के रिलेशन के बारे में। अभी हमने देखा है कई समय से अलग-अलग स्टेट, तमिलनाडु हो, भले ही केरला हो, पंजाब हो या फिर वेस्ट बंगाल हो, वहाँ पे गवर्नर से स्टेट गवर्नमेंट के कुछ इश्यूज चल रहे हैं और जो मुद्दा है वो है बिल के रिगार्डिंग। गवर्नर या तो बिल आगे पास नहीं करते हैं या फिर वो अपने पास रोक लेते हैं। तो यहाँ पे ये एक क्वेश्चन का मुद्दा बनता है, उसके ऊपर ये पूरा आर्टिकल आया है। फिर आखिरी जो आर्टिकल्स हैं दोनों, वो क्लाइमेट चेंज के बारे में है। अलार्मिंग काउंटडाउन में हम लोग समझेंगे एक यूएन की रिपोर्ट आई है, वो बताती है कि अभी हम लोग कहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। हमने कुछ एक कमिटमेंट्स किए थे पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में, हमने जो एग्रीमेंट इसमें कमिटमेंट किए थे, क्या हम उसके नज़दीक हैं या फिर हम उसको अचीव कर चुके हैं या फिर हम बहुत पीछे रह गए, ये हम लोग इसमें देखेंगे। और अल्टीमेटली हम समझेंगे क्लाइमेट चेंज किस प्रकार से हेल्थ पे भी इफेक्ट डाल रहा है। इसमें हम अलग-अलग पैरामीटर्स देखेंगे, मेंटल हेल्थ देखेंगे, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स देखेंगे, तो ऐसे जो हेल्थ के पैरामीटर्स है उस पर ये कैसे अफेक्ट करता है वो समझेंगे। तो अब हम चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की तरफ। ये आर्टिकल जो, अ, का जो कंटेक्स्ट है उसमें ये बताया गया है, नारायण मूर्ति ने कुछ समय पहले कहा था कि लॉन्गर वर्किंग आवर्स होने चाहिए और उसके चलते एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो जो इंडिया में है उसमें बदलाव आएगा। ये आर्टिकल उसी चीज़ पे क्वेश्चन करता है। ये आर्टिकल दो क्वेश्चन उठाता है, क्या जब नंबर ऑफ वर्क आवर्स आप बढ़ा देंगे तो वो समस्याओं को सॉल्व कर देगा, और दूसरी बात, जब ये स्टेटमेंट दिया गया था नारायण मूर्ति द्वारा तो एक कंपैरिजन दिया गया था। इसमें कहा गया था कि जापान और जर्मनी में ऐसा ही देखा गया था, वहाँ लॉन्गर वर्किंग आवर्स करके वो लोग आज काफ़ी अच्छे हो चुके हैं, काफ़ी आगे निकल चुके हैं, बेटर कंडीशन में आ चुके हैं। तो जो दूसरा सवाल यहाँ पे उठता है वो ये है कि क्या ये कंपैरिजन सही है? क्या इंडिया जर्मनी जापान के कंपैरिजन में वही चीज़ें अडॉप्ट करके अपने एफिशिएंसी को, अपने एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो को बदल सकता है? तो देखते हैं इसमें क्या बात है।
सबसे पहले जो आर्टिकल में ऑथर कहते हैं वो कहते हैं दो बातें हम लोगों को ध्यान रखनी चाहिए, पहला एग्रीगेट डिमांड और दूसरा लेबर डिमांड। एग्रीगेट डिमांड क्या होती है? एग्रीगेट डिमांड यानी कि जो भी आपकी इकोनॉमी में गुड्स और सर्विसेज बन रही हैं वो कितनी है पर्टिकुलर एक पीरियड ऑफ टाइम में और एक इकोनॉमी में, यानी कितनी डिमांड है उस पर डिपेंड करता है आपकी इकोनॉमी कैसी चल रही है। अब इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स या फिर कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं। जैसे पहला जो एलिमेंट है वो कंजम्पशन है। अब देखिए, अगर जो हाउस होल्ड्स हैं वो एकदम से अपना कंजम्पशन बढ़ा देंगे तो ओवरऑल इकोनॉमी पे भी फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम्पल के तौर पे समझिए, अगर एकदम से साइकिल्स बिकने लग गई या ऐसा कुछ प्रोडक्ट बिकने लग गया जो हाउस होल्ड्स की ज़रूरत होती है और उसका एकदम से सर्ज आ गया बिकने में, तो कहीं ना कहीं जो प्रोडक्शन यूनिट है, जो चीज़ उसे मैन्युफैक्चर कर रही है, उसको अपना प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए अगर मैं पहले 10 लोगों के, अ, साथ काम करता था तो मेरे को अब 20 चाहिए होंगे या फिर और ज़्यादा चाहिए होंगे। तो अगर कहीं एक जगह पे डिमांड बढ़ती है तो उसके रिस्पेक्ट में प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी, जिसके रिस्पेक्ट में एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, अपॉर्चुनिटी जन-, अ, जनरेट होंगी और लोगों को नौकरी मिलेगी। फिर दूसरी बात इन्वेस्टमेंट। जब कोई एक पर्टिकुलर एंटिटी कहीं पे इन्वेस्टमेंट करती है, बड़ा इन्वेस्टमेंट आता है, तो वही बात है, उस जगह का एक्सपेंशन होगा, उस पर्टिकुलर एंटिटी या उस कंपनी का एक्सपेंशन होगा। जब उसका एक्सपेंशन होगा तो वहाँ पे वर्कफोर्स ज़्यादा चाहिए होगी, ज़्यादा वर्कफोर्स चाहिए हो यानी कि जॉब का सिनेरियो कहीं ना कहीं बन रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही हैं। फिर जो तीसरा एलिमेंट है वहाँ पे हम लोग देखते हैं गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। इसको आप ऐसे समझिए, अगर गवर्नमेंट किसी हाईवे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रही है, अगर कहीं पे कोई बड़ा हाईवे का एक प्रोजेक्ट आ रहा है तो सरकार को सीमेंट चाहिए होगा, सरकार को लोहा चाहिए होगा और जो भी चीज़ें एक हाईवे बनाने में ज़रूरी है वो सब सरकार को चाहिए होंगी। तो अगर सरकार सीमेंट कहीं से खरीदेगी तो पूरे सीमेंट की जो इंडस्ट्री है या फिर जो पर्टिकुलर कंपनी जो सरकार को बेच रही है उसमें एकदम से डिमांड में सर्ज आएगा या डिमांड बढ़ेगी। तो वो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और लोगों को अपने, अ, अपनी ओर आकर्षित करेगी, अपनी कंपनी में एम्प्लॉय करेगी। वहाँ पे जॉब सिनेरियो चेंज होगा, एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो चेंज होगा। और चौथी बात नेट एक्सपोर्ट्स। अगर हमारे नेट एक्सपोर्ट्स पॉजिटिव में है, यानी हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं और इंपोर्ट कम कर रहे हैं, इसका तात्पर्य है कि हमारे पास इतना है, इतना सफिशिएंट अमाउंट में है कि हम अपनी खुद की ज़रूरतें पूरी कर पाएँ, प्लस बचे हुए बाहर भेज पाएँ, यानी सफिशिएंट है, सरप्लस है। तो अगर हमारे पास सरप्लस है तो कहीं ना कहीं इसका मतलब ये होगा कि डिमांड अच्छी है। डिमांड अच्छी है तो उससे फिर से कहीं ना कहीं जो लेबर के सिनेरियोज हैं, जो एम्प्लॉयमेंट के सिनेरियोज हैं, उन पे फ़र्क पड़ेगा। बेहतर डिमांड होगी, कंपनीज को अपना प्रोडक्शन बढ़ाना होगा, कंपनीज प्रोडक्शन बढ़ाएँगी तो और लोगों को वो इधर की तरफ, अ, अट्रैक्ट करेंगी और लोगों को नौकरी मिलेगी, रोजगार मिलेगा, जॉब्स मिलेंगी। तो यहाँ पे हम लोग इन चारों पॉइंट को जब देखते हैं तो ऑथर कहते हैं ये जो एग्रीगेट डिमांड है कहीं ना कहीं ये ही असर डाल रही है एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो पे। अगर आपके उतने ही लोग काम कर रहे हैं और आप नंबर ऑफ वर्क आवर्स बढ़ा दें तो उससे एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो में कुछ ज़्यादा बदलाव आना नहीं है, ऐसा यहाँ पे ऑथर कहते हैं। दूसरा जो फैक्टर यहाँ पे लिया गया है वो डिमांड ऑफ लेबर पे, अ, बात की गई है। अब जो इसमें डिमांड ऑफ लेबर है वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है। अगर किसी एक क्षेत्र में गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है सूटेबल है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बेहतर है, अगर वहाँ पे ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन में किसी को नहीं फंसना होता तो इंडस्ट्रीज़ चाहेंगी कि उस पर्टिकुलर एरिया में आके वो अपनी एंटिटी, अपना यूनिट सेटअप करें। वहाँ पे अगर यूनिट सेटअप करेंगे तो उनको लोग भी चाहिए होंगे काम करने के लिए, तो उस एरिया में जॉब का सिनेरियो बढ़ेगा, उसमें अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी और उसी से लेबर की डिमांड बढ़ेगी। फिर अगर condition of economy, economy boom पे चल रही है, खूब सारी डिमांड बढ़ती जा रही है, तो प्रोडक्शन यूनिट बढ़ेंगे, आ, किसी एक यूनिट की या अलग-अलग यूनिट्स की कैपेसिटी बढ़ेगी, बढ़ाने के लिए फिर से लेबर की ज़रूरत होगी, जॉब सिनेरियो में कन्वर्जन आएगा। फिर देखेंगे आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होगी तो वही है, वो जो अमाउंट है वो एक्सपेंशन पे लगा दिया जाएगा। कोई चीज़ अगर पहले दस रुपये में बनती थी, अब वो पाँच में बन रही है, तो मेरे पाँच रुपये बचे हैं, पाँच रुपये में कहाँ अपने एक्सपेंशन में लगा सकता हूँ। वो पाँच रुपये से जो मैंने एक्सपेंशन किया, अब वहाँ पे जो मशीनरी रखी है उसको चलाने के लिए मेरे को और लेबर की ज़रूरत है। तो जब मैं वहाँ पे और लेबर को लाऊंगा, अल्टीमेटली फिर से कहीं ना कहीं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। और फिर यहाँ पे टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन, अब टेक्नोलॉजी जो है वो किसी भी चीज़ पे प्लस और माइनस यानी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही प्रकार के असर डाल सकती है। पॉजिटिव कैसे? अब जैसे कोई टेक्नोलॉजी में बदलाव आया, कोई आप फ़ोन, कोई आप और डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, उसमें नया टेक्नोलॉजी आ गई, तो सारी कंपनीज क्या सोचती हैं जो उसको मैन्युफैक्चर कर रही हैं कि हमको भी जल्दी से अपनी टेक्नोलॉजी में बदलाव लाने की ज़रूरत है। अब अगर वो टेक्नोलॉजी में बदलाव लाएंगे तो उनको कुछ और नई वर्कफोर्स चाहिए, स्किल्ड वर्कफोर्स चाहिए जो उस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को समझती हो और उसको इंप्लीमेंट करवा सकती हो। तो इससे फिर जॉब सिनेरियो पे असर पड़ा। और एक है डिमांड ऑफ प्रोडक्शन, ये तो सीधी सी बात है, अगर किसी प्रोडक्शन यूनिट की कोई पर्टिकुलर चीज़ ज़्यादा बिक रही है या उसको डिमांड उसकी बढ़ रही है तो अल्टीमेटली वो बनाने के लिए, ज़्यादा मात्रा में बनाने के लिए और लेबर की ज़रूरत होगी, और लेबर वहाँ पे आएगा, जॉब सिनेरियो अफेक्ट होगा। तो इस तरीके से दो यहाँ पे बात की गई है, एक तो एग्रीगेट डिमांड की और एक लेबर डिमांड की। क्या-क्या चीज़ें हैं जो उनको बढ़ाती हैं, उन पे इफेक्ट डालती हैं, और कैसे सिर्फ और सिर्फ आप नंबर ऑफ वर्क आवर्स बढ़ा के कहीं एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो नहीं बदल सकते, ये यहाँ पे ऑथर बताना चाह रहे हैं। फिर उसके बाद हम लोग जैसे जर्मनी और जापान से यहाँ पे कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पे ऑथर कहते हैं जर्मनी और जापान वर्ल्ड वॉर टू के बाद निकली थी, पूरी तरीके से डिवास्टेट हो चुकी थी, वहाँ तबाही थी चारों तरफ। तो अब एक रिकंस्ट्रक्शन की ज़रूरत थी, एक वापस देश खड़ा करना था, इकोनॉमी बनानी थी, वापस वहाँ पे आ, सब चीज़ें बनानी, डेवलपमेंट की ओर उसको बढ़ना था। तो अल्टीमेटली डिमांड क्रिएट होगी क्योंकि हर चीज़ आपको वापस रिकंस्ट्रक्ट करनी है। प्लस दूसरी बात, वर्ल्ड वॉर टू के बाद एक नेशनलिस्ट सेंटिमेंट लोगों में था, लोगों में राष्ट्र राष्ट्र के प्रति अच्छी भावना थी, वो देशभक्ति वाली भावना थी कि हमें राष्ट्र के लिए कुछ करना है। तो वो जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट था वो भी कहीं ना कहीं लोगों को इस तरफ लेके आ रहा था कि हमें डेवलपमेंट में एक हिस्सा निभाना है, हमें उसमें कंट्रीब्यूट करना है। तो जब इस तरीके से लोग उधर अट्रैक्ट होने लगे तो अपने आप डिमांड बढ़ती गई, तो लोग ज़्यादा काम करने को भी तैयार थे। वो जो पेट्रियार्कल डिमांड पेट्रियार्कल जो आपके अंदर जो एक पर्टिकुलर भावना जगी, जो एक नेशनल सेंटिमेंट जगा, उसने आपको इस तरीके से मजबूर किया कि आप ज़्यादा काम करें जिससे कि आप जल, जल्दी से अपने नेशन को बिल्ड कर सकें, जल्दी से उसे डेवलप कर सकें। तो ये इंपॉर्टेंट था। फिर उसके बाद पब्लिक फंडिंग ने भी उस समय काफ़ी काम किया। पब्लिक फंडिंग लगातार आती रही, लोग तैयार थे अपने नेशन को बिल्ड करने के लिए। तो ये दोनों चीज़ों ने मिलके वहाँ पे जो सिनेरियो आज हमें देखने को मिलता है वो बिल्ड किया। लेकिन अब जब हम इसे कंपेयर करें, क्या इंडिया का सिमिलर सिनेरियो है? इंडिया में पॉपुलेशन बहुत अधिक है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी काफ़ी है, तो क्या ये सही रहेगा जब इंडिया को हम उन कंट्रीज़ के साथ कंपेयर करें या फिर उनके साथ देखते हुए इंडिया के ऊपर कोई एक चीज़ लागू करें? जैसे कि हम कई बार पढ़ते हैं वन साइज़ फिट्स ऑल वाली चीज़ हर जगह नहीं चलती। जो एक चीज़ एक पर्टिकुलर एंटिटी या किसी एक व्यक्ति के लिए जो चीज़ चल गई वो ऐसा नहीं है दूसरी एंटिटी या दूसरे व्यक्ति के लिए भी काम करे। तो यहाँ पे ऑथर वही चीज़ पॉइंट करते हैं। तो फिर हमको इंडिया के केस में एक्चुअली करना क्या चाहिए? यहाँ पे बताया गया है कि इंडिया को फोकस करना चाहिए ग्लोबल डिमांड क्रिएट करने पे। अपने प्रोडक्ट्स को इतना कॉम्पिटिटिव बनाइए कि वो ग्लोबली स्टैंड कर सकें। उसके अलावा डोमेस्टिक मार्केट को अपना एक्सपैंड करिए। अगर डोमेस्टिक मार्केट एक्सपैंड होगा अपने आप डिमांड बढ़ेगी चीज़ों की, और अगर डिमांड बढ़ी तो अपने आप एम्प्लॉयमेंट सिनेरियोज चेंज होंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो यहाँ पे बताई गई है। उसके अलावा हमारा जो वर्कफोर्स है, हमारे पास अच्छा डेमोग्राफिक डिविडेंड है, स्किल्ड वर्कफोर्स हमारे पास काफ़ी है। इनफैक्ट अभी हमारे आ, सरकार के कई सारे इनिशिएटिव चल रहे हैं जो स्किल्ड वर्कफोर्स की तरफ आ, हमको फोकस करने पे आ, प्रेरित करते हैं। तो इस प्रकार से अगर स्किल्ड वर्कफोर्स की तरफ हम लोग फोकस करें, डेमोग्राफिक डिविडेंड ऑलरेडी अच्छा है तो देश तरक्की करेगा, तो एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो चेंज होंगे। उसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में पैसा लगाने की, कैपिटल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। अगर वहाँ पे हम लोग फोकस करेंगे, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर लाएंगे, तो कहीं ना कहीं फिर से सिनेरियोज बदलेंगे देश में। और जहाँ पे आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं वहाँ पे डिमांड होगी चीज़ों की, वहाँ पे लेबर की डिमांड होगी और डिमांड बढ़ेगी, फिर से एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो कहीं ना कहीं बदलेगा। और फिर अल्टीमेटली जो है फूड प्रोडक्शन कॉस्ट पे यहाँ पे बात की गई है। हमारे यहाँ जो फूड प्रोडक्शन कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है और इनफैक्ट इसी वजह से जो अल्टीमेट प्रोडक्ट आपके हाथ में आता है, अगर प्रोडक्शन कॉस्ट ज़्यादा हुई तो आप ये समझिए अल्टीमेट या फाइनल प्रोडक्ट जो मेरे हाथ में आया वो भी महंगा होगा। अगर इसकी कॉस्ट ज़्यादा है इसका मतलब ये है कि भाई मेरे जेब पे ज़्यादा असर पड़ रहा है, यानी मोस्ट ऑफ द पैसा जो है मेरा फूड प्रोडक्ट्स को ख़रीदने में जा रहा है। यहाँ पे एक सजेशन इस प्रकार का है, हमको फूड प्रोडक्शन कॉस्ट कम करनी है, जिससे क्या होगा, जो फूड है अल्टीमेटली उसकी भी कॉस्ट कम होगी, उससे क्या होगा, हमारे पास पैसा बचेगा। मान लीजिए पहले 100 में से आप 80 रुपये खाने पे खर्च करते थे, सिर्फ 20 रुपये आपकी जेब में बचते थे, तो आप कहाँ इन्वेस्ट कर पाएंगे? ज़्यादा स्कोप बचता नहीं नॉन एग्रीकल्चर आइटम में इन्वेस्ट करने का।
अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि हम लोग फूड प्रोडक्शन कॉस्ट कम करें, तो ये जो फूड पहले 80 रुपये का था अब शायद आपको 50 रुपये में मिल जाए। अगर 50 में मिल गया तो समझिए 50 रुपये आपकी जेब में बचे हैं। अब इन 50 रुपयों को आप खर्च कर सकते हैं नॉन एग्रीकल्चरल कमोडिटीज़ को खरीदने में, और जब आप उसको वहाँ पे खर्च करेंगे इसका मतलब कहीं ना कहीं उन कमोडिटीज़ की डिमांड बढ़ रही है। हर आदमी उनको अब खरीदना चाह रहा है क्योंकि उसके पास एक्स्ट्रा पैसा है। आपकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी, स्पेंडिंग पावर बढ़ेगी, तो इससे ओवरऑल जो इकोनॉमी है वो बेहतर होगी, जीडीपी बेहतर होगा और एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो में चेंज आएगा। यानी ऑथर कहते हैं सिर्फ आप अगर वर्किंग आवर्स बढ़ा दें तो इसका तात्पर्य ये नहीं है कि एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो बेहतर हो जाएगा या देश बहुत आगे बढ़ जाएगा। उसके लिए प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट की, अ, जो आपको एनवायरनमेंट है वो जनरेट करना पड़ेगा, वो बनाना पड़ेगा, तभी उस सोच तक हम लोग पहुंच पाएंगे जो कहीं ना कहीं हम मन में लेके चल रहे हैं। अब हम चलते हैं अपने अगले आर्टिकल की ओर। यहाँ पे हम लोग समझेंगे जो बांग्लादेश की रेडीमेड गारमेंट सेक्टर है उसमें किस प्रकार से कुछ, अ, फ्रिक्शन चल रहा है, कैसे टसल चल रहा है वर्कर्स के बीच में और गवर्नमेंट के बीच में। जो वर्कर्स हैं वो कह रहे हैं कम से कम हमारी जो सैलरी है उसको 3 गुना बढ़ाया जाए। सरकार इस पर राज़ी नहीं है, वो फ-, अ, 50% के आसपास कुछ कह रही है। तो ये जो है कहीं ना कहीं फ्रिक्शन का कारण बनता है। अब इसी वजह से ये हम लोग को समझने की ज़रूरत है कि बांग्लादेश की पर्टिकुलर इकोनॉमी में ये सेक्टर कितना कंट्रीब्यूट करता है। अगर सिग्निफिकेंस आप देखेंगे तो बांग्लादेश वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है फास्ट फैशन में। फास्ट फैशन से मेरा मतलब है कोई ऐसा कपड़ा नहीं जो मैं आज खरीदूंगा और 5-6 साल तक चलाऊंगा, ऐसा कपड़ा जो बहुत जल्दी से फैशन बदलता है। अगर किसी जीन्स के, अ, टर्म्स में बात करें, मान लीजिए आप बेल बॉटम्स पहन रहे हैं तो हो सकता है 6-7 महीने बाद उसका फैशन चला जाए, दूसरी कोई जीन्स या फिर पैंट आ जाए तो आप उसकी तरफ स्विच करेंगे। तो ये फैशन जो है बहुत तेज़ बदलता है और ये जो इंडस्ट्री है बहुत ज़्यादा ग्रोइंग इंडस्ट्री है, बड़ा डोमेन है, बांग्लादेश इसमें अच्छा कंट्रीब्यूटर है। तो अगर इस इंडस्ट्री के वर्कर्स कुछ स्ट्राइक करते हैं या इसमें कुछ अनरेस्ट आता है तो बांग्लादेश की इकोनॉमी को कितना नुकसान पहुंचेगा ये हम समझ सकते हैं। उसके अलावा बांग्लादेश की 85% जो कंट्री की जीडीपी है वो इस पर्टिकुलर सेक्टर पर रिलाई करती है। तो ये सेक्टर अगर किसी भी प्रकार से बंद पड़ गया या फिर किसी भी प्रकार से उसमें अनरेस्ट आया तो समझिए बांग्लादेश को कितना नुकसान हो सकता है। तो यही चीज़ इसमें बताई गई है। फिर कुछ रीजंस हैं जिसमें हमने बात की। फिर अगर मैं आगे बात करूं तो हम ओवरऑल समझते हैं टेक्सटाइल सेक्टर में क्या-क्या चैलेंजेस हैं। सबसे पहले एनवायरनमेंट चैलेंज की बात करते हैं। जो टेक्सटाइल सेक्टर है ओवरऑल उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्बन या फिर ग्रीन हाउस गैस एमिशन होता है। अगर फैक्ट की बात करें तो करीब 2 से आठ परसेंट तक जो ग्रीन हाउस गैस का एमिशन है ये पर्टिकुलर सेक्टर करता है। उसके अलावा ये सेक्टर वाटर इंटेंसिव सेक्टर है, यानी बहुत ज़्यादा वाटर के यहाँ पे डिमांड होता है। जैसे टेक्सटाइल में डाइंग आपने सुना होगा, डाइंग में बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी की, अ, ज़रूरत होती है, पानी की अवेलेबिलिटी चाहिए होती है, तो रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन, उनका इंटेंसिव यूज़ इसमें होता है। उसके अलावा वाटर पोल्यूशन भी होता है, क्योंकि डाइंग के बाद या फिर किसी भी प्रोसेस के बाद जब पानी नदियों में छोड़ा जाता है तो उससे नदियाँ प्रदूषित होती हैं। उसके अलावा एनर्जी इंटेंसिव भी है, एनर्जी कहाँ से आएगी? कोयले से। कोयला क्या है? फॉसिल फ्यूल है। फॉसिल फ्यूल को जब हम जलाते हैं, ग्रीन हाउस गैसेज एमिट होती हैं क्लाइमेट चेंज में, जो कंट्रीब्यूट करती हैं। तो जितनी ये इंडस्ट्री बढ़ेगी, जितनी तेज़ से ये काम करेगी, उतना ही ज़्यादा कोयला जलेगा, उतना ही ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस का एमिशन होगा। तो इसी वजह से ये भी एक चिंता का कारण है। फिर अगर हम लोग बात करें तो यहाँ से जो वेस्ट जनरेट होता है, कई बार उसके प्रॉपर सेग्रीगेशन, कलेक्शन, इन सब चीज़ों की सुविधा नहीं होती, तो वेस्ट जो है वो पॉल्यूट करता है। जब इंडस्ट्री अपना ग्रोथ करती है, जब वो एक्सपेंशन करती है, तो जो कई जगह पे ऐसे एरियाज़ होते हैं जहाँ पे अभी जंगल थे या वन थे या फॉरेस्ट थे या फिर अगर आप समझे पेड़ थे, बट वहाँ पे डेवलपमेंट होगा तो पेड़ कटेंगे, तो कहीं ना कहीं एक छोटा सा कारण डिफॉरेस्टेशन की तरफ भी यहाँ पे हमको इशारा करता है। फिर आप देखिए टेक्नोलॉजी जो है कई बार इस सेक्टर में इतनी ज़्यादा अपडेट नहीं होती, आउटडेटेड टेक्नोलॉजी की वजह से फिर वो जिस आज से 10 साल, 5 साल, 15 साल पहले जिस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे थे अभी भी उस पर कर रहे हैं, वो जो है इतनी ज़्यादा एफिशिएंट थी नहीं और ज़्यादा पोल्यूशन करती थी, वही अभी हम देखने को मिलता है। अब एक इसमें प्रॉब्लम है प्लास्टिक जो कि पैकेजिंग में इस्तेमाल होता है, उसके रिलेशन में जो प्लास्टिक यूज़ हो रहा है वो कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहा है। तो ये जो कुछ फैक्टर्स हैं ये पर्टिकुलर सेक्टर को एनवायरनमेंट कंसर्न के घेरे में लाती है। उसके अलावा फिर हम चलते हैं अपने अगले आर्टिकल की तरफ। अब यहाँ पे बात की गई है स्टेट गवर्नमेंट और गवर्नर के बीच में टसल के बारे में। जो गवर्नर हैं वो कुछ बिल्स को विदहोल्ड कर लेते हैं या उसको एसेंट नहीं देते या फिर स्टेट के पास वापस भेज देते हैं, जिसकी वजह से स्टेट गवर्नमेंट कह रही है कि हमारी डे टू डे फंक्शनिंग या फिर डे टू डे गवर्नेंस अच्छे से नहीं हो पा रही। कई सारे स्टेट, जैसे यहाँ पे एग्जांपल पे केरल है, तमिलनाडु है, पंजाब है और वेस्ट बंगाल है। केरल कह रहा है कि दो ऐसे बिल्स हैं जो कि जो गवर्नर है वो पास नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो पर्टिकुलर फंक्शनिंग होनी चाहिए हेल्थ के संबंध में, या स्टेट ने कुछ ऐसे हेल्थ के संबंध में पैरामीटर्स या फिर प्रोविजन स्थापित किए थे जो लोगों को बेनिफिट करे, बट क्योंकि वो बिल पास नहीं हो पा रहे तो वो बेनिफिट जो है लोगों तक पहुंच नहीं पा रहे। तमिलनाडु कह रहा है करीब 12 बिल गवर्नर ने विदहोल्ड करे हुए हैं। ऐसे ही पंजाब के भी एलिगेशंस हैं और वेस्ट बंगाल में कुछ एकेडमिशियंस कह रहे हैं कि जो वाइस चांसलर की पोस्ट है उसमें गवर्नर को हटा के चीफ मिनिस्टर को बिठाया जाए। वो इसलिए क्योंकि कुछ ऐसे बिल हैं जो गवर्नर ने होल्ड कर रखे हैं, वो जब गवर्नर विदहोल्ड करते हैं तो कहीं ना कहीं यूनिवर्सिटी की फंक्शनिंग पे, उनके सिलेक्शन के प्रोसेस पे असर डाल रहे हैं। तो यहाँ पे एकेडमिशियंस कह रहे हैं कि वो हटा के चीफ मिनिस्टर को वहाँ लाया जाए जिससे ऐसे जो प्रोसेस हैं वो स्ट्रीमलाइन हो सके। अब बात ये हो रही है कि जो सरकारें हैं वो ये कह रही हैं ये सब चीज़ें हमारी डे टू डे फंक्शनिंग को अफेक्ट करती हैं। फिर हम समझते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल क्या प्रोविजन है इस संबंध में। आर्टिकल 200 की यहाँ पे हम बात करते हैं जो गवर्नर को चार प्रकार की पावर देता है। सबसे पहले जो पावर यहाँ पे बताई गई है वो है कि वो बिल को एसेंट दे दें और पास कर दें, दूसरा वो विदहोल्ड कर लें, तीसरा वो स्टेट के पास रिकंसिडरेशन के लिए भेज दें, और चौथा वो प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए उस पर्टिकुलर बिल को अपने पास रख लें। तो ये चार जो पावर्स है ये यहाँ पे दी गई हैं। लेकिन अब यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नर कोई भी बिल अपने पास अनलिमिटेड टाइम के लिए होल्ड करके रखें। तो ये ऑथर जो है यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाते हैं कि गवर्नर की जो ये डिस्क्रिशनरी पावर है क्या ये इतनी बड़ी है कि ये किसी भी बिल को अपने पास अनलिमिटेड टाइम तक रखें और डे टू डे फंक्शनिंग जो स्टेट की होती है उसको हैम्पर करें। फिर उसके बाद जो यहाँ पे अगर हम देखें तो एक और प्रोविजन है, अगर गवर्नर कोई बिल कुछ सजेशंस के साथ या कुछ रिकमेंडेशन के साथ आगे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को भेजते हैं और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली फिर अगर उसको बिना कोई अमेंडमेंट अप्रूव करे पास कर देती है तो पास माना जाएगा। यानी यहाँ पे कौन ज़्यादा सुप्रीम है, तो प्रेमेसी जो है वो दी गई है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को, यानी वो असेंबली जहाँ पे हमारे द्वारा चुने गए लोग बैठे हुए हैं, कहीं ना कहीं पब्लिक को यहाँ पे प्रेमेसी दी गई है। तो गवर्नर के पास अगर कोई बिल ऐसे रखे रहेंगे, वो आगे नहीं बढ़ेंगे, तो एट लार्ज अगर आप बात करें तो सिटीजन्स के राइट इंपैक्ट हो रहे हैं। यहाँ पे ये पर्टिकुलर आर्टिकल बात कर रहा है। फिर उसके बाद कंसर्न ये है कि कोई भी टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब नहीं है। हालांकि अगर आप देखें तो लगातार कई सारी कमीशंस ऐसी आती गई हैं जो कहती हैं यहाँ पे टाइम लिमिट का एक होना बहुत ज़रूरी है, उसको प्रिस्क्राइब होना चाहिए। तो ये एक चिंता वाली बात है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ कंसर्न्स यहाँ पे रेस किए हैं। उन्होंने कहा है अगर इसी प्रकार से गवर्नर बिल अपने पास विदहोल्ड करेंगे तो पहली बात कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक होगा, दूसरी बात जो हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है वो अंडरमाइन होगी, उसको प्रॉपर तरीके से फंक्शनिंग करने के लिए जगह नहीं मिल पाएगी। तो इस, इस तरीके से हम देखते हैं कहीं ना कहीं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट भी इस चीज़ के अगेंस्ट है। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने पंजाब गवर्नर को भी इस बारे में क्रिटिसाइज़ किया। तो यहाँ से आप समझे सुप्रीम कोर्ट का क्या स्टैंड है। फिर आप देखिए क्या रिकमेंडेशन है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक नबाम रेबिया केस है जो डिप्यूटी स्पीकर के अगेंस्ट था, उसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि भाई अगर कोई भी पर्टिकुलर गवर्नर का ऐसा एक्शन है जहाँ पे वो बिल को रिजर्व कर रहे हैं तो वो कुछ बहुत एक्सेप्शनल ही केसेस में होना चाहिए, और वो जो केसेस हैं या फिर वो जो पर्टिकुलर डिसीजन है वो जुडिशियल रिव्यू के लिए मान्य होगा, उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। उसके अलावा नेशनल कमीशन आई थी एक कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग को रिव्यू करने के लिए, उसने भी ये कहा कि जो गवर्नर का ये डिसीजन है बिल को विदहोल्ड करने का, इसको एक टाइम लिमिट में रखो, एक टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब करो जिसके तहत ही गवर्नर अपने पास बिल रख सकते हैं और उसी के अंदर गवर्नर को बिल को डिस्पोज करना होगा। यही चीज़ कुछ और कमीशंस ने भी कहा। यहाँ पे आप ये दो कमीशन के नाम देख सकते हैं जो एग्जाम में भी आप यूज़ कर सकते हैं, एक है सरकारिया कमीशन और एक है पंछी कमीशन। सरकारिया कमीशन ने कहा सबसे पहले तो गवर्नर से ड्राफ्टिंग स्टेज पे ही डिस्कशन हो जाना चाहिए, जिससे अगर वहाँ पे ही डिस्कशन हो गया तो आगे जाके बिल को रोकने का या उसको वापस भेजने का कोई सवाल ही नहीं उठता। उसके अलावा उन्होंने कहा अगर ऐसा होता भी है तो भी एक टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब करो। इनफैक्ट यहाँ पे तो टाइम लिमिट के तौर पे छः महीने कहा गया था, छः महीने में आपको वो बिल डिस्पोज करना है। इसी प्रकार से पंछी कमीशन की बात करें तो उसने भी यही कहा कि छः महीने के अंदर गवर्नर को जो बिल है उसको आगे भेजना होगा या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास भेजना होगा, अपने पास वो विदहोल्ड करके नहीं रख सकते। तो कई बार जो इस प्रकार की कमिटीज़ या कमीशंस बनती रही हैं वो ये कहती हैं कि इस पावर को रेगुलेट करने की ज़रूरत है, एक टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब करने की ज़रूरत है। अब इसी संदर्भ में दो और केसेस हम लोग पढ़ सकते हैं। एक है Shamsher Singh and another versus state of Punjab case, माफ़ कीजिएगा ये अदर होगा, Shamsher Singh and other versus state of Punjab का केस। इस पर्टिकुलर केस में कहा गया है कि कुछ ही ऐसी एक्सेप्शनल सिचुएशंस हो सकती है जहां पे गवर्नर कोई भी बिल विदहोल्ड कर सकते हैं और उन्हीं के अंतर्गत उनको विदहोल्ड करना चाहिए। उसके अलावा अगर वो करते हैं कहीं ना कहीं वो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ जा रहे हैं। उसके अलावा रामेश्वर प्रसाद केस में भी ये कहा गया है कि अगर गवर्नर ने इस प्रकार से कोई डिसीजन लिया है तो उसका जो इंटेंशन है, क्या वो मैलिफाइड है, क्या वो अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू पॉसिबल है। तो इस प्रकार से ये कुछ एक पॉइंट्स आप यहाँ से लिख सकते हैं, केसेस लिख सकते हैं और अपने आंसर में इसको उतार सकते हैं, क्योंकि पॉलिटी का आंसर जब आप लिखेंगे केसेस मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। अब जो हमारा अगला आर्टिकल है ये क्लाइमेट चेंज पे फोकस करता है। यहाँ पे एक रिपोर्ट है जिसके आधार पे ये पूरा आर्टिकल लिखा गया है। आर्टिकल कहता है कि जो कंट्रीज़ हैं अब वो ना सिर्फ एमिशंस को कम करने की ओर बल्कि ज़ीरो एमिशन की ओर आगे बढ़नी चाहिए। रिपोर्ट का जो नाम है वो है ब्रोकन रिकॉर्ड्स, यूएन द्वारा पब्लिश की गई है। रिपोर्ट एक अलार्म के तौर पे हमारे सामने आती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि अभी जिस पेस पे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, जिस पेस पे हम लोग ये सोच के काम कर रहे हैं कि पेरिस जो एग्रीमेंट है उसके टारगेट्स को अचीव कर पाएंगे, वो संभव नहीं है। ये जो स्पीड है इसको कम करने की ज़रूरत है। यहाँ पे कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे कहा गया है अगर इस पर्टिकुलर स्पीड से ही आप आगे बढ़ते चले गए तो 2.5 डिग्री सेल्सियस से करीब करीब 3 डिग्री सेल्सियस तक ओवरशूट कर जाएंगे सेंचुरी के एंड तक। यानी अभी जितना टारगेट किया है उसके भी ऊपर इतना ओवरशूट कर जाएंगे, तो एक चिंताजनक बात है। उसके अलावा कुछ और ऐसे फैक्ट्स हैं जिसमें यहाँ बात की गई है। रिपोर्ट कहती है कि अगर आपको अपने टारगेट्स को मीट करना है पेरिस एग्रीमेंट वाले, तो आपको एनुअली यानी कि हर साल 8.7% जो एमिशंस है उसको कम करने की ज़रूरत है 2030 तक। और यहाँ पे आयरनी ये है, यहाँ पे चौंकाने वाली बात ये है, कम तो छोड़िए, पिछले साल की अगर हम बात करें तो करीब 1.2 डिग्री सेल्सियस हमने ओवरशूट किया था, हम लोग अपने टारगेट से ऊपर चले गए। तो कहाँ जो 8.7% तक हम लोग कम करेंगे, तो ये एक चिंताजनक बात है। उसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पे कहा गया है करीब 86 डेज ऐसे रहे हैं जहाँ पे अपने टारगेट को हमने ब्रीच कर दिया है, हम लोग ऊपर चले गए हैं। और फिर ये तो आप हर महीने आप सुनते हैं कि सितंबर सबसे ज़्यादा गर्म महीना था, फिर अक्टूबर हो गया। तो ये जो चीज़ें हैं ये इस तरफ पॉइंट कर रही हैं, हमको एक अलार्म दे रही हैं कि क्लाइमेट चेंज बहुत तेज़ी से हमारी तरफ आ रहा है, हमको अपने एक्शंस को स्पीड अप करने की ज़रूरत है, स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे सोल्यूशन के तौर पे बताया गया है जो भी ऐसी कंट्रीज़ है जो हिस्टोरिकली रिस्पॉन्सिबल रही हैं जो वेल्दियर नेशन है, डेवलप्ड नेशन है, उनको जिम्मेदारी लेनी होगी, ना सिर्फ उनको एमिशंस कम करने बल्कि जीरो एमिशन की तरफ बढ़ना होगा और साथ में डेवलप्ड कंट्रीज़ को जो है डेवलपिंग कंट्रीज़ को मदद करनी होगी। अगर वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को साथ लेके चलेंगी तो ये टारगेट बेहतर तरीके से अचीव करने की उम्मीद है। फिर उसके बाद अगर बात करें तो एक और यहाँ पे कहा गया है कि हमको स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत है, हमको टाइमलाइन में फिक्स करने की ज़रूरत है कि इतने समय में इतनी चीज़ होंगी, वो जब टारगेट सामने होंगे तब शायद उसको हम अचीव कर पाएँ। उसके अलावा कहा गया है कि तीन लेवल पे आपको काम करना है, जहाँ पे लोकल लेवल पे काम करना होगा, आपको रीजनल जो है लेवल को सुधारना होगा। उसके अलावा आपको और ऊपर अगर बात करें तो आपको अपने स्टेट लेवल पे करना होगा, नेशनल लेवल पे। और अगर पूरे ग्लोब की आप बात करें, ग्लोबल चीज़ को आप समझें तो आपको इंटरनेशनल लेवल पे भी सब चीज़ों को कोऑर्डिनेट करके, उनको सिंक्रोनाइज करके ही आगे बढ़ना होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे हम लोग समझेंगे यही क्लाइमेट चेंज कैसे हमारी हेल्थ पे इंपैक्ट डालता है। Climate change according to article कई सारे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इंपैक्ट करता है। सबसे पहले कई सारी बीमारियां कॉज करता है। अगर आप किसी ऐसे एरिया में हैं जहाँ पे एयर पोल्यूशन है तो आप रेस्पिरेटरी डिजीज़ के शिकार हो सकते हैं, अस्थमा अटैक्स आ सकते हैं। उसके अलावा इनडायरेक्ट इंपैक्ट भी होते हैं, जैसे कि कई जगह पे एकदम से फ्लड्स आ जाते हैं, लैंडस्लाइड्स हो रही हैं, जिससे इनडायरेक्ट वे में जान माल के नुकसान हो रहा है। तो ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इंपैक्ट, ये दोनों ही चीज़ें क्लाइमेट चेंज से हो रही हैं, वो इस आर्टिकल में डिस्कस की गई हैं। सबसे पहले जैसे बताया गया है, कुछ क्लाइमेट इमरजेंसीज हैं जिसको ये पर्टिकुलर चीज़ एग्रावेट कर देती है और ज़्यादा बढ़ा देती है। जैसे कि फ्लड्स की बात करें, कहीं पे एकदम से बाढ़ आ जाती है, जैसे कि लैंडस्लाइड्स आप देख ही रहे हैं, जैसे कि ग्लेशियर मेल्टिंग की वजह से ग्लेशियल लेक जो है उसके फ्लड्स आ रहे हैं उसमें भी, तो ये भी समस्या की बात हो जाती है। फिर उसके बाद अगर आप बात करें तो ये पर्टिकुलर आर्टिकल कहता है कि अगर इसी स्पीड से आप इस दिशा में आगे बढ़ते रहे, टेम्परेचर बढ़ते रहे, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस होता रहे, तो इंडिया के कुछ क्षेत्र ऐसे होंगे जो रहने योग्य भी नहीं होंगे। तो जैसे कि सबसे पहले कोस्टल एरियाज वो सबमर्ज हो जाएंगे, जो माउंटेन्स है जहाँ पे ग्लेशियर हैं वो पिघल के नीचे आ जाएंगे, बाढ़ आएगी नीचे के क्षेत्रों में, प्लेन्स में भी इस प्रकार से अफेक्ट होगा। तो ऐसे कुछ एरियाज वहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन फेस करेंगे। फिर अगर बात करें तो हेल्थ इंपैक्ट की बात करते हैं, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ और कम्युनिकेबल डिजीज़ दोनों ही बढ़ जाएंगे। वो इससे भी होगा कि जो वेक्टर्स हैं जो इन, इनको कैरी करते हैं, जैसे कि मलेरिया के जो कैरियर है, जो वेक्टर है वो है हमारा मच्छर, तो मॉस्किटो जो है वो एकदम से अगर बढ़ जाएगा तो इसका ये होगा तात्पर्य कि वो लोगों को अफेक्ट करेगा। तो ऐसे और ज़्यादा डिजीज़ बढ़ जाएंगे। फिर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ भी कहीं ना कहीं बढ़ेंगे, जैसे कि हमने बात की अस्थमा बढ़ेगा, हाँ, डायबिटीज़ बढ़ सकती है। इनफैक्ट कई रिपोर्ट्स में ये पता भी पड़ा है कि जो एनसीआर रीजन है वहाँ डायबिटीज़ के केस बढ़ रहे हैं। वहाँ पे जो आपका एक पर्टिकुलर लाइफ ईयर होते हैं, जितना एक व्यक्ति जीवित रहता है वो कम हो चुके हैं काफ़ी ज़्यादा अगर हम नेशनल एवरेज की बात करते हैं। ये सब इसके इनडायरेक्ट परिणाम हैं। फिर अगर आप बात करें कुछ चैलेंजेस हैं, चैलेंजेस ये हैं कि हमारे पास डेटा प्रॉपर उपलब्ध नहीं है। हमारे पास डेटा होना चाहिए किस जगह पे किस प्रकार के इंटरवेंशन करने चाहिए जिससे कि ऐसी चीज़ों से हम लोग लड़ सकें। वो डेटा अभी तक मिसिंग है। करना क्या चाहिए, कुछ ऐसी साइंटिफिक मैपिंग होनी चाहिए जो ये बताए कि ये एरिया फ्लड प्रोन है, ये एरिया ऐसा है जहाँ पे इस पर्टिकुलर बीमारी को ज़्यादा देखा गया है, तो वहाँ पे उसी प्रकार से इंटरवेंशंस करने चाहिए। उसके अलावा सोशियो इकोनॉमिक जो कंडीशन है हमारी, जो स्लम एरियाज़ होते हैं, जो अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन होता है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती हैं, क्योंकि वहाँ पे सैनिटेशन इतना प्रॉपर होता नहीं, हेल्थ की फैसिलिटीज़ इतनी अच्छी होती नहीं है, तो इसकी वजह से, और जब क्लाइमेट चेंज ऊपर से उसमें आके अपना अफेक्ट डालता है तो उससे क्या होता है, उस पर्टिकुलर क्षेत्र में कई सारी बीमारियाँ देखी जाती हैं। तो वो यहाँ पे बात की गई है। फिर मिटिगेशन की अगर बात करें तो क्या करना चाहिए, सबसे पहले समझना पड़ेगा, मैपिंग करनी पड़ेगी कहाँ पे कौन सी चीज़ ज़्यादा असर डाल रही है, उसी प्रकार से उसी के अनुरूप उसी को देखते हुए वहाँ पे आपको इंटरवेंशंस करने हैं। फिर आप बात करें तो कुछ सोशियो इकोनॉमिक सपोर्ट सिस्टम की ज़रूरत है, बेहतर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। वो तो हर जगह आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बेहतर होगा तो काफ़ी जगह पे हमारी जो वर्कफोर्स है वो बेहतर तरीके से काम कर पाएगी। फिर उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि ग्रीन कवर को बढ़ाने की ज़रूरत है। जो बीच में हमने ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था उसको कम करके ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस करने की ज़रूरत है। ऐसी एनर्जी सोर्सेज पे फोकस करने की ज़रूरत है जो प्रदूषित आ, हमारे एनवायरनमेंट को नहीं करती हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, ये आप यहाँ पे लिख सकते हैं। यानी कुछ पॉइंट उठा के आप अपने क्लाइमेट चेंज से संबंधित जो आंसर है उसको लिख सकते हैं। और इस आर्टिकल से आप एक पर्टिकुलर एंगल लेके जा सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज से हेल्थ पे भी असर पड़ता है और कैसे, ये आपने यहाँ पे पढ़ा। तो इसके साथ हम लोग एक लास्ट चीज़ यहाँ पे ये देखते हैं कि कैसे हमको अलग-अलग लेवल्स पे इस पे काम करना है। जैसे हमने पहले आर्टिकल में पढ़ा, ऐसी चीज़ों पे काम करने के लिए ग्राउंड रियलिटीज़ को जानना बहुत ज़रूरी है। और वो कौन जानती है? वो जानते हैं वहाँ की जो लोकल, अ, जो गवर्नेंस होती है। तो उसको साथ में लेते हुए, लोगों को साथ में लेते हुए ऊपर के लेवल तक आपको काम करने की ज़रूरत है, तभी इसके अच्छे परिणाम हमको देखने को मिल सकते हैं। या फिर जो ऐसी स्कीम्स हैं जो इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए, ऐसे इंटरवेंशन से सरकार के जो इस पर्टिकुलर चीज़ को टैकल करने के लिए आते हैं, वो अच्छे तरीके से तभी काम कर पाएंगे जब सभी लोगों को आप साथ लेके चलेंगे। तो इसी नोट पे हम लोग कंक्लूड करते हैं हमारा आज का डिस्कशन। मैं उम्मीद करता हूँ आज के डिस्कशन से आप काफ़ी चीज़ें अपने साथ लेके जाएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपके आंसर में आपको यूज़फुल साबित होंगे। इसी प्रकार से आप हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम आपसे अपने अगले डिस्कशन में। Thank you.